नमस्ते दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपनी चैनल fantasyduniya में। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग डिटेल्स में ANALYSIS करेंगे future matrix versus seven districts के बीच जो होगा ICCA Arabian T20 का आज का दिन का पहला मैच और एकलौता मैच। इन डेप्थ दोनों ही टीम के बारे में ANALYSIS करेंगे। एक टीम दोस्तों सेवन डिस्ट्रिक्ट का ऑलरेडी एक मैच हुआ था, बट वो मैच एबंडेंट हो गया था, ठीक है, मतलब मैच कंप्लीट नहीं हो पाया, स्टार्ट ही नहीं हो पाया। तो बट हाँ, वो एक मैच खेलने वाले थे, वो एबंडेंट थे, बट फ्यूचर मैट्रिक्स का ये अपना पहला मैच होगा। ऑलमोस्ट दोनों ही टीम आपके लिए न्यू रहेगा मेरे हिसाब से, नो, क्योंकि प्लेयर्स बहुत सारे डोमेस्टिक मैचेस खेलते हैं, जैसे कि खास करके एफ एम फ्यूचर मैट्रिक्स, इनके प्लेयर्स ने ना हम लोग ने जो कवर किया Ramadan T ten, Ramadan T twenty, C B F S T ten, C B F S T twenty, M N S D ten, M N S D twenty, यार लास्ट छः सात महीने में इतने सारे मैचेस हम लोग ने यूएई के कवर किए, तो ये प्लेयर्स की स्टैट्स आपको ऑलमोस्ट आइडिया होगा। स्टिल अगर नहीं है तो इस वीडियो में आपको मिलेंगे। ICC Arabian T20 जो 2022 में दिसंबर मंथ पे हुआ था, उसका भी रिकॉर्ड मैं शो करूंगा, ठीक है। यहाँ पे मतलब उनका टोटल स्टैट्स, प्लेयर्स के करंट फॉर्म भी आपको मिलेगा इस वीडियो में। तो ध्यान से दोस्तों वीडियो अंत तक देखना, पसंद आए तो लाइक करना, चैनल में नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो। एक और रीज़न है दोस्तों, ठीक है, इस मैच का मैं फाइनल अपडेट और डेमो टीम प्रोवाइड करने वाला हूँ आपको टेलीग्राम पे, पर्सनली खेला तो। अदरवाइज जो नेक्स्ट मैचेस होंगे कल ना मॉर्निंग में साढ़े आठ बजे क्या होगा, बड़ौदा टी ट्वेंटी का पहला मैच, फिर आप शायद साढ़े बारह या हाँ साढ़े बारह बारह बजे होगा दोस्तों बड़ौदा टी ट्वेंटी का सेकेंड मैच, फिर माल्टा टी टेन कवर करेंगे, फिर नेक्स्ट हम लोग अराबियन टी ट्वेंटी। तो फिलहाल ये तीन सीरीज आपको मिल रहा है और टोटल दिन में पांच मैचेस आपको कवरेज मिल रहा है हमारे वीडियो के रूप से टेलीग्राम पे। और इसके साथ ना इंटरनेशनल मैचेस हुआ या फिर अदर्स मैचेस का एक्सचेंज ट्वेंटी टू कुबेरा के कवरेज वगैरह आपको मिल रहा है कहाँ पे, टेलीग्राम पे। तो जुड़ जाओ टेलीग्राम, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, लिंक में प्रेस करो और रिडायरेक्ट हो जाओ। चाहो तो कॉमेंट सेक्शन वाले लिंक से भी आप टेलीग्राम ज्वाइन हो सकते हो। आता हूँ ANALYSIS में, लाइक करके स्टार्ट रखना गाइस, ताकि जो मोटिवेशन है वो मुझे बना रहे और मैं ज़्यादा मेहनत करने में ना हेल्प होता है वो, ठीक है। 150 रन है एवरेज स्कोर, नहीं गलत गलत मैंने गलत बोला, 170 अस्सी होगा एवरेज स्कोर। ये ग्राउंड ना आइडियली बहुत अच्छा है बैटिंग के लिए, एकदम फालतू बैट्समैन या फिर फालतू बैटिंग टीम अगर बैटिंग करेगा बात अलग है, वो तो कुछ भी करा सकता है, बट ठीक ठाक लेवल के प्लेयर्स भी यहाँ पे 150 160 ठोक देगा ठीक ठाक लेवल के बैट्समैन। और अगर यहाँ पे अच्छा बैट्समैन बैटिंग किया, आसिफ खान जैसे बैट्समैन, तो मुझे तो लगता है कि 200 यार कभी देखना 300 भी टच हो जाए, क्योंकि ग्राउंड साइज बहुत छोटा है। आप खुद अगर मैच देखोगे कहाँ दिखाता है, फैन कोर्ट में दिखाता है, पाँच मिनट का ना आपको ट्रायल देता है दिन में, ठीक है, वो भी सिर्फ पाँच मिनट भी अगर आप साढ़े नौ बजे के बाद जाके देखोगे ना, आपको आइडिया हो जाएगा कि ग्राउंड कितना छोटा है। कैरी बहुत अच्छा है, बाउंस बहुत अच्छा है, हार्ड गाइस खास करके जो आउटफील्ड है वो तेज़ भी है, सब कुछ बैटर्स फ्रेंडली है, ठीक है। हाँ बट हाँ लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स को बीच बीच में ना दो तीन विकेट मिलता है, ये बात ध्यान देना।
अब सीरीज ओवरव्यू ग्यारह मैच हो चुके हैं, छः बैट फ़र्स्ट, तीन बैट सेकंड न्यू इनका दो मैच टाई हुआ है। एफ एम फ्यूचर मैट्रेस अगर आसिफ खान खेला वन साइडेड मैच होगा, आसिफ खान नहीं खेला तो मैच ठीक ठाक लेवल में होंगे। आर्यन लकरा, आसिफ खान अगर नहीं खेला तो बढ़िया कैप्टन, आसिफ खान के साथ भी कैप्टन। दो रीजन है, एक तो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स मेरा पसंदीदा, ऊपर से ये ओपन करा सकता है आइडियली, तो कैप्टन वाइस कैप्टन बनेंगे। यासिर कलीब, फिर दोस्तों अलीशान शराफू, इन दोनों के बीच रोटेशन होता है। उमर अली थोड़े से मिड ऑर्डर में खिलाएगा, शहनवाज खान, उमर फारूक, आसिफ हयात, उजैर खान, मोहम्मद अजहर, ताहिर लतीफ़। अब देखो इनके प्लेयर्स के बैटिंग बैटिंग से रिकॉर्ड, रिसेंट परफॉर्मेंस, अब यहाँ पे आऊँगा मैं, ये वाला पॉइंट में आऊँगा, चलो यही पहले बोल देता हूँ। सैयद हैदर शाह सिलेक्शन इनका लेस होगा, hundred and two hundred percent selection इनका लेस होगा, क्योंकि आपको दूसरे विकेट ट्राई करना है, बट ये बहुत ख़राब ऑप्शन नहीं है। इवन ये बैटिंग सेक्शन में मिलेंगे और विकी करा सकता है। आठ मैच में 47 का एवरेज से 326 रन था, जो ICC Arabian T20 हुआ था जनवरी मंथ में, सॉरी दिसंबर मंथ में। बहुत अच्छा परफॉर्मेंस था इनका, रख सकते हो आराम से, बिंदास रख सकते हो अपनी टीम में। स्पेशली इफ देखो ना bat first, if Asif Ali not gonna play, अगर नहीं खेलते तो दोस्तों इनको जरूर ट्राई करना। दो कंडीशन में, एक बैटिंग फर्स्ट या फिर आसिफ अली अगर नहीं खेलता है तो, अगर दोनों एक साथ हो गया तो और भी सुबह अल्लाह यार। यासिर कलीम मोस्ट कंसिस्टेंट प्लेयर, guys ये हर मैच में कुछ ना कुछ रन बना जाता है। पाँच मैच उनचालीस का average one ninety three run. Hamid Khan सात मैच में केवल उन्नीस का एवरेज यार, एक सौ इकतीस रन है, बट हाँ बहुत ही अच्छा हिटर है, अपने दिन में शतक आराम से बना सकता है, ऐसे ग्राउंड पे तो और भी ज़्यादा। इकराम पाँच मैच तीस का एवरेज एक सौ अठारह रन। तौकीर रियासत चार मैच में ना फिफ्टी सेवन का एवरेज एक सौ चौदह रन। ये ना बहुत अच्छा हिटर है, मतलब पंद्रह सोलह ओवर के बाद अगर विकेट गिरता है ना, टीम इनको भेज देते, प्रमोट करते हैं। आसिफ खान बाई डिफॉल्ट पिक चार मैच में केवल अट्ठाईस का एवरेज एक सौ ग्यारह, बट स्टिल मेरी टीम का डेफिनेटली मस्ट पिक बनेगा। आदिल मिर्जा, दोस्तों आदिल मिर्जा तीन मैच में बीस का एवरेज से इकसठ रन। उजैर का चार मैच अट्ठाईस का एवरेज छप्पन, उमेर अली का चार मैच सत्रह का एवरेज से इक्यावन। इनके बॉलर्स में से ना मोहम्मद अजहर देखो सात मैच में दस विकेट, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स। फिर तौकीर रियासत चार मैच में छः, बाकी में इमरान खान दो में पाँच, आसिफ कुछ खास है नहीं छः में सिर्फ पाँच, उजैर का चार मैच में चार विकेट, उजैर का करेंट फॉर्म अच्छा था। सैफ जंजुआ तीन मैच में तीन, अल अल ए शफीक दोस्तों ये लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है। उमेर अली सबसे बड़ा नाम, जनता शायद इनको कैप्टन बनाए पता है सेफ जाने के लिए, बट ये क्या सेफ है ही नहीं। ये रिसेंट परफॉर्मेंस इनका मैंने बहुत बार नोटिस किया था एमिरेट्स डी ट्वेंटी डी टेन वगैरह में इनका फॉर्म बहुत गिरा था, और यहाँ पे भी देखोगे तो अरबियन टी ट्वेंटी में चार मैच में सिर्फ तीन ही विकेट है, तो रिस्की है। और इनका तो आजकल बैटिंग भी बहुत नीचे कराया जा रहा है, मुझे समझ नहीं आ रहा है मैनेजमेंट क्या करते हैं, बट प्लेयर एक टाइम पे ना बहुत अच्छा था। इवन आई थिंक यूएई के लिए खेल चुके एक आधा मैच, या फिर यूएई प्रोस्पेक्टिव था, बहुत अच्छा प्लेयर है उमेर अली, ठीक है। इनको टीम ना चांस ही नहीं मिलता इनको कहीं से भी, ना बॉलिंग अच्छे समय में मिलेगा ना बॉल बैटिंग मिलेगा, और बॉलिंग से परफॉर्मेंस खराब है, बैटिंग मिलता नहीं है। S seven district S V D से अगर देखोगे ना रईस समेत ओपन कर सकते हैं, लहरू संदरवान के साथ, मोहम्मद हैदर, शाहिद नवाज, मोहम्मद काशिफ, हफीज़ अलमास, हैदर अली।
सीधा बात है, जो इंपॉर्टेंट प्लेयर है हफीज़ अलमास। मोहम्मद काशिफ अगर टॉप ऑर्डर में खेलता है, काशिफ का कोई पता पता नहीं है, बहुत अच्छा हिटर है दोस्तों Kashif. Hafeez Almas by default pick और इस टीम से सबसे इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा। शाहिद नवाज़ का भी करंट फॉर्म विद बैट बहुत अच्छा है। अब देखो फरमान अली का ना परफॉर्मेंस एक ट्वेंटी थ्री है, ज़्यादा कुछ खास है नहीं। काशिफ का देखो एक सत्रह है टी टेन में, फिर जीरो टी ट्वेंटी में बैट नहीं मिला, नौ नाइन्टी एट। दोस्तों ये ना बहुत अच्छा हिटिंग कराता है इस ग्राउंड पे, आइडियली इनको टॉप फोर टॉप थ्री में भेजना ही चाहिए मेरे हिसाब से तो। शाहजाद अली छब्बीस चार तीन तैंतीस डू नॉट बेल, मैं भी इनका भी आऊँगा दोस्तों, कौन सा पॉइंट ICCA Arabian T20 में, ठीक है। अब मैंने तो ये शो ही नहीं कराया ना यार, क्या ही भूल जाता हूँ, माफ़ी चाहता हूँ। यहाँ पे एक बार देख लेते हैं हम लोग, यासिर कलीम का कुछ तीस तेईस चार उनचालीस पाँच, ये कंसिस्टेंट है, मैंने आपको शुरू में बताया। वलतपा को इग्नोर करेंगे, अब्दुल शकूर को इग्नोर करेंगे, अलीशान शराफू एक सिक्सटी है एक पैंतीस है। बेसिकली मिडल ऑर्डर में बैटिंग करते हैं तो चेजिंग में ड्रॉप करूँगा, बैटिंग फर्स्ट लेना है तो लो, बट अगर ओपन आ गया तो फंस सकते हो, ये बात भी ध्यान देना, ओपन भी आ सकता है। सैयद हैदर शाह का रिसेंट परफॉर्मेंस में एक भी मैच अच्छा नहीं मिलेगा, पता है क्यों? अलीशान शराफू ना one down two down bat two down batting कर रहा था, वन डाउन बैटिंग कर रहा था, बट ये जो बंदा है ना सैयद हैदर शाह, इसको बैटिंग कब कहाँ मिल रहा था पता है? एम एल टी ट्वेंटी में एकदम नीचे। रोहन मुस्तफ़ा खुद आ रहे थे टू डाउन थ्री डाउन, और उसके बाद भी एक आधा प्लेयर आ जाता था, कभी उस्मान आ जाता था, कभी हमीद खान आ जाता था और कभी हैदर शाह आते थे फोर्थ डाउन। तो दोस्तों ये ना इनको चांस ही नहीं मिलता था, तो ये परफॉर्मेंस कैसे देगा आपको? आदिल मिर्ज़ा का देखो कभी कभार बॉलिंग से परफॉर्मेंस है, कभी कभार नहीं है। सैफ जंजुआ ट्रस्ट नहीं कर सकते हो इनके ऊपर, इकराम भी सेम हालत है। आसिफ खान यार मोस्ट ट्रस्टेबल प्लेयर, अठहत्तर अड़तीस सत्ताईस एक सौ तीन छियासठ, बहुत अच्छा हिटिंग कराता है, उसके साथ कंसिस्टेंसी ऐड हो चुका है फिलहाल तो। रोहन मुस्तफ़ा फिलहाल यूएई टी ट्वेंटी में खेल रहा है। आर्यन लकड़ा बहुत ही इंपॉर्टेंट चॉइस है, अगर खेलता है तो लेना है। अब मैं कंफर्म नहीं हूँ, ये यूए टी ट्वेंटी में भी खेल सकता है या फिर नेट बॉलर के रूप से भी रह सकता है उस सीरीज़ में, बट हाँ अगर खेलता है तो बाय डिफॉल्ट पिक बढ़िया कैप्टन। फराजुद्दीन का कुछ ऐसा, एक विकेट एक विकेट एक विकेट, नौ रन जीरो विकेट चौदह रन। हमीद खान एक do not ball do not bat do not bat उनतीस बारह forty three. Umair Ali most important player में से एक इस टीम के, देखो जितना भी रिस्क हो बट उमेर अली को ड्रॉप करना उससे भी ज़्यादा रिस्क होगा मेरे हिसाब से, बट हाँ ग्रैंड लीग अगर खेल रहे हो तो रोटेट करना एक बार टू फार है, और बाकी आउट ऑफ फोर इनिंग्स इनका चार तीन बार विकेट लेस भी है बंदा। शाहनवाज खान जीरो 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 पाँच जीरो एक जीरो, ये राइट आर्म ऑफ स्पिनर का ना थोड़ा पिटाई हो सकता है इस इस टूर्नामेंट में। तौकीर रियासत इक्यावन दो विकेट उनतीस दो विकेट, ये विकेट निकाले लास्ट टी ट्वेंटी में दोनों बार, और हाँ डेथ में आ सकते हैं बॉलिंग के लिए। उमेर फारूक एक विकेट जीरो विकेट, गाइस ये भी डेथ करा सकता है, बहुत सारे चॉइसेस है, आफ्टर टॉस आपको क्लियरिटी मिलेगा। मोहम्मद अजहर सात रन एक विकेट दो रन दो wicket zero zero zero. Left arm orthodox Imran Khan का ग्यारह एक विकेट डू नॉट बैट एक रन दो विकेट दो विकेट जीरो विकेट। मोहम्मद उजैर तीन विकेट जीरो जीरो दो जीरो। दोस्तों उजैर खान का करंट फॉर्म अच्छा है, इसको ट्राई करना है तो कर सकते हो।
हजरत लुकमान अवेलेबल नहीं है, ताहिर लतीफ़ ग्रैंड लीग पिक है, आसिफ मुमताज़ मुझे नहीं लगता ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बट हाँ बी इकबाल जैसा, जैसे लास्ट मैच में ना कौन बाबर इकबाल या था नाम शायद, बाबर इकबाल ही था शायद, उन, उन्होंने ना खेल गया था अच्छा। ये मैंने ऑलरेडी समझा दिया आपको, एस बी डी से समझाऊंगा आपको। और यहाँ से कशिफ मेरे हिसाब से डिसेंट पिक है, थोड़े से हिट और मिस है, बाकी वो वहाब शाहजाद का खास लगे नहीं मुझे। मोहम्मद मोहसिन ये प्लेयर ग्रैंड लीग पिक हो सकता है क्योंकि 28 एक विकेट, उससे पहले 58 32 26, मतलब ये बैटिंग के साथ ना बहुत अच्छा है। और इस ग्राउंड में बैटिंग के साथ जो अच्छा है ना वो अगर टॉप ऑर्डर में आ गया टॉप थ्री में दोस्तों, वो उनमें से ना कोई टॉप थ्री में कोई एक प्लेयर तो वेरी इजीली पचास प्लस बना सकता है, और वो अगर ये प्लेयर हो गया तो अच्छा खासा डिफरेंशियल होगा। नीचे से सागिर खान एक विकेट, तेरह रन जीरो, तीन रन एक विकेट, इक्कीस रन दो विकेट, चौदह रन तीन विकेट है, वेरी डिसेंट पिक, चाहो तो रख सकते हो। शाहिद नवाज एक विकेट दो विकेट, चौदह रन जीरो जीरो तीन विकेट दो विकेट है। विकुम बंदरा संजय तीस रन जीरो विकेट दो विकेट, अठारह run zero wicket zero wicket zero wicket. Mohammad Zameer कुछ खास में चलेंगे नहीं, एक विकेट कभी कभार बॉलिंग करते नहीं, यहाँ पे रिस्क रहता है दोस्तों। सोहेल इकबाल का भी हालत देखो सेम ही है, जीरो जीरो एक एक, अजमल खान जीरो जीरो एक एक और हफीज़ अलमास दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट प्लेयर है और बहुत अच्छा हिटर है। लास्ट के कुछ मैच में बैटिंग नहीं मिला क्योंकि ये जिस टीम से खेलता था मोस्ट प्रोबेबली फाइनल खेला था वो फयाज मोहम्मद नदीम वाला टीम, बट हाँ प्लेयर बहुत अच्छा है दोस्तों, प्लेयर बहुत सॉलिड है, बहुत अच्छा हिटर है एंड बहुत ही शाबाश हिटर है। आप अगर देखोगे इनको चांस तो मिलेगा इस मैच में हिटिंग करने का और अच्छा खासा परफॉर्मेंस दे सकते हो with ball with bat, even catches भी लेते हैं। ICC Arabian T twenty performance क्या हुआ था कि इस टीम से अलमास जो हफीज़ अलमास अयूब है उन्होंने सात मैच में फिफ्टी थ्री का एवरेज एक सौ साठ रन बनाया था। फिर अब्दुल गफ्फर जो है अवेलेबल है नहीं, काशिफ चार मैच उनचालीस का एवरेज एक सौ सत्रह। दोस्तों काशिफ को अगर टीम टॉप ऑर्डर में खिलाएगा ना अच्छा परफॉर्मेंस दे सकता है, बट ये टीम का टॉप ऑर्डर के ऊपर डिपेंडेंट है, ये खिलाता है या नहीं खेलता है। आफ्टर टॉस स्टिल मैं थोड़ा सा देखूंगा कि इनको मैं किसी भी एंगल से टॉप ऑर्डर में प्लेस कर पाऊँगा नहीं पाऊँगा तो मैं रखूँगा, अदरवाइज रोटेशन कर सकते हो। सागिर अफरीदी पाँच मैच एक से सोलह के एवरेज से इक्यासी रन, यहाँ पे देख लेना थोड़ा सा। हैदर अली इस टीम से सबसे ज़्यादा विकेट सात मैच में बारह विकेट, ऊपर से लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स, ओपोनेंट से भी मोहम्मद अजहर सबसे ज़्यादा wicket left arm orthodox, but एक ही चीज़ है कि इनका ओपोनेंट का बैटिंग यूनिट बहुत स्ट्रॉन्ग है, इनका बॉलिंग यूनिट डिसेंट है। अलमास अयूब सात मैच में आठ विकेट, बॉल बैट दोनों से परफॉर्मेंस। शाहिद नवाज सात मैच में सात। दोस्तों शाहिद नवाज करेंटली ना विद बॉल बैट अच्छा परफॉर्मेंस दे रहा है, इसको यूज़ कर सकते हो आप, एज हिटर भी प्ले कर लेता है, मिडल ऑर्डर में भी हिटिंग करा लेता है। तो चलो चलते हैं हम लोग हमारे Dream11 टीम में। फिलहाल दोस्तों मैंने ये टीम क्रिएट किया जहाँ पे आसिफ खान हमारे captain, vice captain Ariyan Lakra opposite हो सकता है। वजीद खान फिलहाल मैंने लिया, हैदर अली आ, मैंने शायद आपको इनका स्टैट्स नहीं दिया, अगर ये खेलता है तो मैं आपको शो कर दूंगा टेलीग्राम पे। अच्छा प्लेयर है दोस्तों, अच्छा नहीं है, इस टीम से सबसे इंपॉर्टेंट प्लेयर भी है। बट एक चीज़ वजीद खान का क्या बुरा है पता है, ये हिट और मिस है दोस्तों। ये ना बैटिंग बहुत जोर का घुमाता है, बॉलिंग में ना ये कभी कभार डेथ में आ जाते हैं और कभी कभार तो बॉलिंग बॉल टच भी नहीं करते, तो ये सब ना रिस्क रहता है इस मैच में। और खास करके इस मैच में अगर देखोगे बहुत सारे स्टार परफॉर्मर है और ये तो वाइस कैप्टन कैप्टन कंटेंडर भी है बनाने का। तो दोस्तों इस मैच में ना मैं मानता हूँ कि आप इन्वेस्टमेंट लेस कर सकते हो। आप जाके टेलीग्राम पे देखना, मैंने ना एक वीडियो बनाया था मेरे कुबेरा पे, क्योंकि मैच सही था तो मैंने इन्वेस्टमेंट कर लिया। तो ये मैच ना थोड़ा सा मुझे ट्रिकी लग रहा है, बट आफ्टर टॉस अगर बड़े प्लेयर्स नहीं खेलते हैं मेरे हिसाब से मैच अच्छा बन सकता है। उस कंडीशन में मैं आपको ऑडियो डाल दूंगा टेलीग्राम पे, जुड़ जाना टेलीग्राम। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना। Thank you, मिलते हैं मैच टाइम पे।